प्रिय व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर अब से हर रोज शाम छह बजे राज्य विशेष करंट अफेयर्स देखना ना भूलें। धन्यवाद।
Drishti IAS के Daily Current News प्रोग्राम में आपका स्वागत है। Daily Current News में चर्चा का विषय है पीएम सुरक्षा उल्लंघन की जांच के लिए समिति नियुक्त। मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की हालिया पंजाब यात्रा के दौरान हुई सुरक्षा चूक की जांच के लिए एक समिति का गठन किया। इस समिति की अध्यक्षता शीर्ष अदालत के सेवानिवृत्त न्यायाधीश करेंगे। यह समिति उन सभी परिस्थितियों की जांच करेगी जिसके कारण प्रधानमंत्री का काफिला पंजाब में फंस गया था। शीर्ष अदालत ने केंद्र सरकार और पंजाब सरकार से इस मामले में अपनी जांच आगे बढ़ाने पर भी रोक लगाई है। यह समिति सुरक्षा व्यवस्था के अभिलेखों की जांच के बाद निर्धारित समय के भीतर एक रिपोर्ट प्रस्तुत करेगी। बता दें कि प्रधानमंत्री के काफिले को 5 जनवरी को पंजाब के एक फ्लाईओवर पर कई मिनट तक रुकना पड़ा था। केंद्र ने पंजाब राज्य सरकार पर सुरक्षा उल्लंघन का आरोप लगाया था और इस संबंध में तत्काल रिपोर्ट मांगी थी। केंद्र और राज्य दोनों ने इस सुरक्षा चूक के लिए अलग-अलग जांच समितियों का गठन किया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें अपनी कार्यवाहियों को रोकने के लिए कहा है। प्रिय व्यूअर्स, इसी टॉपिक को इंग्लिश में देखने के लिए देखिए Drishti IAS English YouTube channel.